फ्रेंड्स, मैं CA Puneet Jain आपका स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज की वीडियो आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ 26QB का करेक्शन कि आपने अगर TDS on property के केस में अगर आपने टीडीएस जमा किया है, form 26QB भरा है और उसमें अगर कोई मिस्टेक हो गई है तो आपको उसको किस तरह से प्रोसीड करना है ताकि जो आपकी करेक्शन है वो सबमिट हो जाए। उसमें आपको कुछ पॉइंट्स का भी ध्यान रखना है। इसकी जो करेक्शन है वो होगी आपकी ट्रेसिस की वेबसाइट से। जो हम फॉर्म फाइल करते हैं 26QB form file करते हैं इनकम टैक्स की ऑफिशियल वेबसाइट से www.incometax.gov.in। इसके लिए मैंने पूरा प्रोसेस अपलोड किया हुआ है। इस वेबसाइट के थ्रू जो है वो करेक्शन आपकी फाइल नहीं होगी। करेक्शन के लिए आपको जाना पड़ेगा ट्रेसिस की वेबसाइट पर। और एक चीज का आपको ध्यान रखना है, जो आपने चालान सबमिट किया था उसकी डिटेल्स भी आपके पास होना जरूरी है। अब उसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना है मैं आपको बता देता हूँ। ये ट्रेसिस की ऑफिशियल वेबसाइट है, इस पर आपको आना है और पहले यहाँ पर जो है रजिस्टर पर जाकर आपको अपने पैन को रजिस्टर कर लेना है एज ए टैक्स पेयर। पर आप क्लिक करेंगे, यहाँ पर डिटेल्स डालेंगे, PAN, date of birth, name, surname और यहाँ पर कैप्चा कोड डालकर प्रोसीड करेंगे। इसके बाद यहाँ से आप वो पूछेगा, तीन ऑप्शन आएंगे, उसमें से एक ऑप्शन में आपको चालान की डिटेल मिलेगी, चालान की डिटेल डाल दीजिए, चालान की डिटेल आपको डाल देनी है। डिटेल्स डालने के बाद आपकी बेसिक डिटेल्स वेरीफाई होगी, उसमें आपके नेम, एड्रेस, ये सब चीज़ आप डाल दीजिएगा, ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर डाल दीजिएगा, उस पर ओटीपी जाएंगे, वो वेरीफाई कर लीजिए। वेरीफाई करने के बाद यहाँ पर यूजर आईडी बनाने का ऑप्शन आएगा, तो जो यूजर आईडी है वो आप जो है same as it is PAN भी रख सकते हैं, यूजर आईडी आपकी सेट हो जाएगी। पासवर्ड जो है कोई भी ऐसा पासवर्ड जो कि यूनिक हो और आसान हो, आप उसको बनाकर अपने पास रख सकते हैं। अब उसी लॉगिन पासवर्ड के थ्रू मुझे यहाँ पर जो है करेक्शन के लिए ऑप्शन मिलेगा। तो मेरे पास जो मेरे लॉगिन होंगे, लॉगिन पर मुझे क्लिक करना है, लॉगिन में मुझे जाना है टैक्स पेयर में। इसका ध्यान रखें, यहाँ पर आपको यूजर आईडी डालनी है। तो यूजर आईडी जो है आप चाहे तो सेम एज it is आपका पैन नंबर रख सकते हैं या कोई डिफरेंट रखना चाहे तो वो भी रख सकते हैं, ठीक है। फिर यहाँ पर पैन भी सेम हो जाएगा, पासवर्ड जो आप रखेंगे वो कैप्चा कोड डालकर एंटर करके यहाँ पर लॉगिन कर लेना है आपको। तो यहाँ पर जो करेक्शन होगी आपकी इसी वेबसाइट से फाइल होगी। यहाँ पर जाना आपको स्टेटमेंट पर, यहाँ पर रिक्वेस्ट फॉर करेक्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर 26QB के साथ साथ 26QC QD के लिए भी करेक्शन की विंडो ओपन है। तो जब हम यहाँ पर 26QB यानी कि जो हमारी TDS on property of sale पर जो हमने टीडीएस डिडक्ट किया था उसमें जो मिस्टेक हो गई थी उसके लिए यहाँ पर, यहाँ पर प्रोसीड कर रहे हैं। यहाँ पर उसके बाद प्रोसीड कर देना है। कुछ यहाँ पर बेसिक डिटेल्स आएंगी, टर्म्स एंड कंडीशंस हैं, इनको आप ध्यान से समझिएगा और इनको पढ़ भी लीजिएगा एक बार क्या यहाँ पर लिखी हुई है, ठीक है। लेकिन एक चीज़ का ध्यान रखिए कि आप इसमें अपनी मर्जी से ऐसे कोई चेंज नहीं कर सकते हैं, सब्जेक्ट टू अप्रूवल है। जब तक अप्रूव नहीं होगी, जब तक ये डाटा एज it is रहेगा। एक बार आपने अगर फॉर्म को गलत तरीके से सबमिट कर दिया तो आपको करेक्ट कराने में काफ़ी प्रॉब्लम आएगी। इस चीज़ के लिए आप ध्यान रखिए, जब भी आप फॉर्म फाइल करें तो उसको सही तरीके से फाइल करें। मैंने पूरी वीडियो पूरे यहाँ पर पूरा प्रोसेस अपलोड किया हुआ है form 26QB कि टीडीएस आपको किस तरह से जमा करना है, किन किन पॉइंट्स का वहां पर ध्यान रखना है। तो एक बार उस वीडियो को जरूर देख ले, चैनल पर अवेलेबल है, फ्रीली सारी वीडियोज अवेलेबल है।
और दूसरा यहाँ पर जो अप्रूवल होगा वो भी आप जो यहाँ पर डाटा सबमिट कर रहे हैं उसके लिए भी वेरिफिकेशन के बाद होगा, ठीक है। वेरिफिकेशन के लिए जो रिक्वेस्ट है वो ऑनलाइन सबमिट चली जाएगी, लेकिन यहाँ पर अगर कोई फर्दर डॉक्यूमेंट की रिक्वायरमेंट आएगी तो आपको कम्युनिकेट किया जाएगा, और जब तक यहाँ पर अप्रूवल नहीं हो जाता है जब तक कोई भी डाटा चेंज नहीं होगा। और ये एक टाइम टेकन प्रोसेस है, तो इस चीज़ का ध्यान रखिए, एक ही बार में जो है सही तरीके से फाइल करें, वरना आपकी जो एप्लीकेशन है वो पेंडिंग रह सकती है, काफी टाइम तक भी पेंडिंग रह सकती है। इसके लिए आपको दूसरा तरीका यह है कि एप्लीकेशन आप ऑनलाइन सबमिट कर दें, और अगर वो रिजोल्व नहीं हो पा रही है और आपको जल्दी है तो आप जो है अपने प्रॉपर ऑफिसर के पास भी विजिट कर सकते हैं। जुडिशनल ऑफिसर की डिटेल आपको यहीं पर मिल जाएगी, ठीक है। अब यहाँ पर प्रोसीड पर क्लिक करना है। प्रोसीड पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर ये डिटेल्स ऐसी हैं जो कि आप जो है चेंज कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन इसके लिए आपको जो है डिजिटल सिग्नेचर की भी रिक्वायरमेंट होगी। डिजिटल सिग्नेचर अगर आपके पास है तो आप उसको रजिस्टर कर लीजिएगा, माई प्रोफाइल में जाके रजिस्टर हो जाएगा। और अगर आपका डिजिटल सिग्नेचर है तो उस केस में आपको ये प्रोसेस इजी पड़ेगा। अब यहाँ पर एक पॉइंट और भी आ जाता है कि अगर मेरे पास डिजिटल सिग्नेचर नहीं है तो क्या मैं प्रोसेस नहीं कर सकता? आप प्रोसेस कर सकते हैं, ई वेरिफिकेशन के थ्रू कर सकते हैं, उसमें काफी सारे ऑप्शंस आते हैं, उसमें कोई ऐसी दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन डीएससी एक बार लगाने के बाद आपका काम आसान हो जाएगा, आपको सारी डिटेल्स नहीं डालनी पड़ेगी। कौन कौन सी डिटेल्स है जो कि आप अपडेट कर सकते हैं? पैन की डिटेल्स, बायर सेलर दोनों की आप एडिट कर सकते हैं, ठीक है। Financial year, date of payment, date of deduction, amount paid और क्रेडिटेड, प्रॉपर्टी की details, value of consideration, whether TDS is deducted at higher rate, 26 AB, payment type, total amount paid, total stamp duty of the property। ये सारी डिटेल जो है आप चेंज कर सकते हैं। इसका मतलब वाइड यहाँ पर डिटेल चेंज करने के लिए आपको मिलेगी। ओके पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको असेसमेंट ईयर सेलेक्ट करना है। असेसमेंट ईयर जो है किसी भी फाइनेंशियल ईयर का नेक्स्ट ईयर होता है। तो अगर आपने फाइनेंशियल ईयर बाईस तेईस में फॉर्म भरा था तो उसके लिए तेईस चौबीस होगा, अगर तेईस चौबीस में भरा था तो यहाँ पर चौबीस पच्चीस होगा। एक साल आप आगे लेकर यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। फिर जो वो फॉर्म आपने फाइल किया था, जो चालान था, उस पर एक एक्नॉलेजमेंट नंबर होता है, वो एक्नॉलेजमेंट नंबर आपको यहाँ पर लिखना है और यहाँ पर पैन लिखना है सेलर का। ध्यान रखिएगा आपके पैन कार्ड से लॉगिन हो रहा है, क्योंकि बायर के लॉगिन से ही ये टीडीएस जमा होता है और बायर के लॉगिन से ही यहाँ पर जो है आपको एक करेक्शन करना है। यहाँ पर एंटर करके फाइल करेक्शन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद जो है आपकी रिक्वेस्ट जो है करेक्शन के लिए सबमिट हो जाएगी। अब यहाँ पर क्लिक करना है आपको गो टू करेक्शन रिक्वेस्ट पर। फिर उसके बाद पेज नेविगेट होगा, वहाँ पर आपको चालान की डिटेल्स एंटर करनी पड़ेगी, जैसे रजिस्ट्रेशन के टाइम पर की थी बीएसआर कोड, उसके बाद जो है डेट ऑफ डिपॉजिट, चालान नंबर, चालान का सीरियल नंबर, ठीक है। यहाँ पर चालान की वैल्यूज के साथ चार चीज यहाँ पर आपको एंटर करनी है, प्रोसीड पर क्लिक करना है। फिर इसके सामने अब बाद आपके पास सामने पूरी डिटेल्स यहाँ पर ओपन होकर आ जाएगी। तो इसमें आप जो है अपडेशन के लिए आपको विंडो मिलेगी, जैसे कि आपको पैन अपडेट करना है, फाइनेंशियल ईयर अपडेट करना है, वो सारी चीज़ें यहाँ पर आप अपडेट कर पाएंगे। अमाउंट से लेकर ए टू जेड सारी चीज़ें यहाँ पर अपडेट आप कर सकते हैं। क्लिक करना है वन बाय वन और उन पर जो है आपको जो भी अपडेट करना है वो आप अपडेट कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर जो है ये सब चीज़ें अपडेट के लिए अवेलेबल हैं, जैसे मैंने आपको पहले भी बताया था। उसके बाद यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है और उसके बाद यहाँ पर एडिट करके जो भी चेंज करना है उसको आप एडिट करेंगे, फिर उसके बाद सेव पर क्लिक करेंगे।
उसके बाद जो भी चीज़ें आपने सेव किया है वो यहाँ पर लिस्ट होती जाएगी वन बाय वन करके। फिर उसके बाद यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा सबमिट करेक्शन स्टेटमेंट, उस पर आपको क्लिक कर देना है। सबमिट के बाद आपके सामने पूरा का पूरा जो फॉर्म है वो फिर से आ जाएगा, मतलब जो पूरी डिटेल्स होंगी जो भी आपने अब पहले फीड की थी और जब चेंज करके आपने यहाँ पर फीड किए हैं तो वो डिटेल्स यहाँ पर आपके सामने आ जाएगी। वो जो डिटेल्स है आपको वेरीफाई कर लेनी है वन बाई वन करके, क्योंकि एक बार ये आप करेक्शन कर रहे हैं फिर दोबारा से अगर आप इसको चाहेंगे अपडेट करना तो फिर से उसमें दोबारा से उतना टाइम लगेगा, ठीक है। यहाँ पर जो है कंफर्म द डिटेल्स पर आपको क्लिक करना है, सबमिट पर क्लिक करना है। सबमिट के बाद जो है यहाँ पर फिर से व्यू के लिए आपको ऑप्शन मिलेगा कि आप चाहें तो एक बार फिर से डाटा चेक कर ले। फिर इसके बाद सबमिट रिक्वेस्ट पर आपको क्लिक कर देना है। सबमिट रिक्वेस्ट पर जब आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने ऑप्शन आएगा कि डीएससी से वेरीफाई करना है या फिर आपको जो है ईवीसी से वेरीफाई करना है, मतलब बैंकिंग के थ्रू आपको वेरीफाई करना है या फिर डायरेक्ट आपको डीएससी के थ्रू वेरीफाई करना है। तो डीएससी के लिए तो डीएससी पहले रजिस्टर आपको करना पड़ेगा। नेट बैंकिंग के थ्रू आप कर सकते हैं, ईवीसी के थ्रू आप इसको वेरीफाई कर सकते हैं। फाइनल सबमिशन के बाद आपके सामने मैसेज आ जाएगा कि आपकी जो करेक्शन स्टेटमेंट है वो सबमिट हो गई है। लेकिन इसमें एक पॉइंट यहाँ पर यह आता है कि अगर आपने पैन कार्ड चेंज कर दिया लैंडलॉर्ड का, मतलब जो सेलर ऑफ प्रॉपर्टी है अगर उनका पैन कार्ड चेंज कर दिया तो अप्रूवल पहले उनके पास जाएगी, क्योंकि पैन कार्ड चेंज होने का मतलब है जो प्रीवियस वाले पर्सन है जिनका आपने सेलर से चेंज करके अब आप नए वाले पर डाल रहे हैं, जो प्रीवियस पैन होल्डर है उसके पास ये रिक्वेस्ट जाएगी और उनके लॉगिन से अप्रूव करनी पड़ेगी उनको। जब तक ये अप्रूवल नहीं होगी तब तक ये स्टेटस पेंडिंग रहेगा। इसी तरह से अगर आपने जो है वैल्यूज में चेंज किया है या आपने कोई ऐसा चेंज कर दिया जैसे टीडीएस की वैल्यूज अफेक्ट हो रही है, तो उस केस में जो अप्रूवल है वो असेसिंग ऑफिसर के पास से पेंडिंग रहेगा। जब तक ये जो अप्रूवल है जब तक ये क्लियर नहीं हो जाती, जब तक आपकी स्टेटमेंट एक्सेप्ट नहीं होगी और जब तक आपको नया फॉर्म सिक्सटीन भी नहीं मिलेगा। तो इसका मतलब है कि एक बार आपने सही फॉर्म भरा तब तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आपका फॉर्म गलत अगर हो गया तो उस केस में करेक्शन कराने में इसमें काफी प्रॉब्लम्स है। ऐसा नहीं है कि नहीं पॉसिबल नहीं है, पॉसिबल है, ट्रेस स्पेस की अवेलेबिलिटी भी दी गई है, बट यहाँ पर जो है सिक्योरिटी काफी आई है और इस, इस वेबसाइट को एक्सेस करने में आपको स्टार्टिंग में हो सकता है प्रॉब्लम हो, लेकिन एक बार आपके यूजर आईडी पासवर्ड आपने सिक्योर कर लिए फिर इसमें कोई दिक्कत वाली बात आपको नहीं आएगी, ठीक है। तो स्टेटमेंट आप उसको डाउनलोड भी कर सकते हैं और इसको यहाँ पर आप ट्रैक रिक्वेस्ट पर जाकर ट्रैक भी कर सकते हैं। आपको यहाँ पर बता देता हूँ ट्रैक के अंदर में सारी डिटेल्स अवेलेबल होंगी। तो यहाँ पर जो है ट्रैक में आप जो एक्नॉलेजमेंट नंबर पर क्लिक करेंगे, उसके बाद जो रिक्वेस्ट आईडी जनरेट हुई है उस पर क्लिक करेंगे, रिक्वेस्ट पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर डिटेल्स पता लग जाएगी कि आपका जो स्टेटस है वो अभी क्या है फिलहाल। तो ये था कंप्लीट प्रोसेस फॉर्म 26QB को करेक्ट करने का। जो भी डिटेल्स आपको अपडेट करनी है वो आप कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है कि उसका क्या क्या इफेक्ट आएगा और फिर उसके बाद आपको किस तरह से उसको प्रोसीड करना है। तो वैल्यू में अगर चेंजेज हैं तो उसके लिए भी एओ की अप्रूवल की रिक्वायरमेंट आती है। तो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स के साथ आप विजिट कर सकते हैं, वहाँ पर ये सब चीज़ें क्लियर कर सकते हैं कि पहले क्या मिस्टेक हो गई थी और फिर अब आप क्या करेक्शन करना चाहते हैं। उसके बाद जब ये अप्रूवल हो जाएगा, यहाँ पर आपको मिलेगा अप्रूव्ड, उसके बाद आप ये नया फॉर्म भी डाउनलोड कर पाएंगे और यहाँ से ही आप जो है जो नई डिटेल्स हैं वो भी डाउनलोड कर पाएंगे। फॉर्म सिक्सटीन भी, भी यहाँ से ही डाउनलोड होगा। उसके लिए मैंने सेपरेट वीडियो भी बनाया हुआ है। एक बार अगर आपका जो है 26QB form जमा हो जाता है, उसके बाद सिक्सटीन बी कैसे निकालते हैं। सेम प्रोसेस जो है सिक्सटीन बी सी डी के लिए भी अवेलेबल है। तो ये था कंप्लीट वीडियो। इसी टाइप के काफ़ी सारे वीडियोस मेरे यूट्यूब चैनल पर अवेलेबल हैं। टीडीएस के कंप्लीट वीडियोज हैं, इनकम टैक्स के भी काफ़ी सारे वीडियोज हैं, फाइलिंग प्रोसेस, रजिस्ट्रेशन प्रोसेस। तो ये वीडियो देखिएगा और इसको शेयर भी कीजिएगा ताकि सभी को इसका बेनिफिट मिल जाए। ये वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच।